हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एक बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है और कम से कम आठ से पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस टॉपिक का बन सकता है। आज का हमारा टॉपिक पूरा न्यूमेरिकल होने वाला है। इसमें हम एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखेंगे, साथ ही साथ जो भी उसके साथ चीज़ें निकल के आएंगी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। थ्योरेटिकल कुछ भी नहीं है। आज का जो टॉपिक है वो है फाइनल अकाउंट से रिलेटेड, जहाँ पे हम trading and P and L account बनाना सीखेंगे एंड साथ साथ उसकी balance sheet भी बनाएंगे। यहाँ पे मैं ऑलरेडी एक क्वेश्चन का प्रिंट आउट निकाल के लाई हूँ जिसको हम सॉल्व करके इसका जो है आंसर निकालेंगे और अपना पूरा balance sheet तक का क्वेश्चन इसमें जो है कंप्लीट करेंगे। इसको स्टार्ट करें उससे पहले आपको एक और चीज़ बता दूं कि trading and P and L account आप चाहे तो एक अलग ट्रेडिंग अकाउंट और बाद में उसके नीचे पी एंड एल अकाउंट बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पूरा एक ही वन गो में बनाऊंगी जहाँ पे हाफ में हम ट्रेडिंग यूज़ करेंगे एंड नेक्स्ट में हम पी एंड एल यूज़ करेंगे। तो आपको दोनों तरीके यहाँ पे हम बता देंगे। दूसरी बात कि trading and P and L में डिफरेंस क्या होता है, ये चीज़ें बच्चों को समझ में नहीं आती है, तो पहले इसका डिफरेंस बता देते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट में आपके वो खर्चे जाते हैं जो कि आपकी फैक्ट्री से रिलेटेड होते हैं या फिर उस चीज़ से रिलेटेड होते हैं जो कि आपके प्रोडक्शन से डायरेक्ट जुड़ी हुई होती है। वहीं पे जो आपके पी एंड एल के खर्चे होते हैं वो ऐसे खर्चे होते हैं जो इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं जिसको आप पहचान नहीं पाओगे कि किसके हैं। मान लो कि आपका जो है फैक्ट्री का इलेक्ट्रिसिटी बिल है, वो क्या है, वो डायरेक्ट खर्चा है, तो उसको आप ट्रेडिंग अकाउंट में डालोगे। आपकी लेबर के खर्चे हैं वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट में जाएंगे। लेकिन वहीं पर अगर आपके ऑफिस में बैठे हुए स्टाफ की सैलरी है जो आप नहीं जस्टिफाई कर सकते कि एक प्रोडक्ट बनाने में इस पर्सन को मैंने कितनी सैलरी दी है, क्योंकि वो डायरेक्ट प्रोडक्शन से लिंक नहीं हो रहा बल्कि उसका कंपनी में दूसरी जगह काम हो रहा है। तो यहाँ पे जो ऐसे खर्चे आते हैं, सैलरी हो गई, टेलीफोन एक्सपेंस हो गई, इंश्योरेंस के खर्चे हो गए, वो सारे आपके जाते हैं पी एंड एल अकाउंट में जो कि होते हैं इनडायरेक्ट खर्चे। और इससे भी शॉर्ट फॉर्म में अगर बोला जाए तो जितने भी डायरेक्ट खर्चे हैं वो आपके जाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में। ट्रेडिंग अकाउंट में आपके डायरेक्ट खर्चे और डायरेक्ट इनकम आती है और पी एंड एल अकाउंट में आपके इनडायरेक्ट खर्चे और इनडायरेक्ट इनकम आती है। तो वो सारा आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो है क्वेश्चन को स्टार्ट करें, उसको पढ़े, पर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बने हुए छोटे से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जितनी भी लेटेस्ट वीडियो हम फ्यूचर में लाएंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है मेरे पास, पहले हम इसको पढ़ते हैं, देखते हैं, साथ साथ लिख लेंगे कि कौन सा खर्चा कहाँ जाने वाला है और डिस्कस करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन को इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखिए Trial balance दिया हुआ है of Hashmi and Ibrahim enterprises, जिसका जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर दिसंबर 2019 तक की एंडिंग में दिया हुआ है। इन्होंने बोला है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाइए इन हॉरिजॉन्टल स्टाइल। तो अब हम यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएंगे in horizontal style. Horizontal style यानी कि डेबिट एंड क्रेडिट साइड। अगर जो है वर्टिकल बोला होता है यानी लॉन्ग फॉर्म में जो आपके शेड्यूल सिक्स उसके अकॉर्डिंग बनता है उसके तरीके से आपका बनेगा। देखिए हरिशिम्स कैपिटल, ये जो है हरिशिम्स कैपिटल ये कहाँ जाएगी, ये आपकी जाएगी balance sheet में। यहाँ पे क्या है, इन्होंने सीधा सीधा हमें जो है बैलेंस दे दिया है, Trial balance दे दिया है। अब हमें वहीं से उठा करके अपने फाइनल अकाउंट्स में डालना है। इब्राहिम्स कैपिटल यानी कि ये भी जाएगी balance sheet में। देखो ये दोनों कौन है, ये हैं आपके जो बिजनेस है, एंटरप्राइजेस है, उसके ऑनर है, प्रोपराइटर है, ये पार्टनरशिप फर्म है। तो आ, क्या है यहाँ पे जो है, जो दोनों पर्सन है उनकी कैपिटल के बैलेंस दिए हुए हैं। कैपिटल क्या होती है? कैपिटल आपकी होती है लायबिलिटी। कैसे? क्योंकि देखो बिजनेस में क्या बोला जाता है कि जो बिजनेस है और जो बिजनेसमैन है, जो बिजनेसमैन है ये दोनों अलग होते हैं, ठीक है। बिजनेस एंड बिजनेसमैन ये अलग होते हैं। तो अगर बिजनेस में कोई पैसा लगाया गया है बिजनेसमैन द्वारा, तो बिजनेस की ये लायबिलिटी है, उसका दायित्व है कि वो पैसा उसको वापस करे। जो पैसा इसने बिजनेस में लगाए हैं वो पैसा इनको वापस मिले। तो इसलिए इनके जो भी पैसा कंपनी के पास है, बिजनेस के पास है, वो बिजनेस उसको एज अ लायबिलिटी देखेगी कि मुझे ये पैसा इनको वापस देना है, इन्होंने मेरे बिजनेस जो है बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पैसा जो है लगाया था, तो इनको वो पैसा वापस मिलना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे जो है आपके दोनों कैपिटल कहाँ जाएंगे? balance sheet में जाएंगे। balance sheet में भी कहाँ जाएंगे? लायबिलिटी साइड। आपको पता है लैब जो आपकी balance sheet है उसमें दो जगह होती है, लायबिलिटी एंड एसेट। लायबिलिटी में आपके जितने भी कैपिटल अकाउंट्स होते हैं वो आते हैं, और जो भी आपकी देनदारियाँ होती हैं वो आती हैं। और एसेट में आपकी जो भी आपकी लेनदारियाँ होती हैं, आपकी एसेट्स होती हैं, फिक्स्ड एसेट होती हैं या करंट एसेट होती हैं, वो आती हैं। Now next यहाँ पे क्या है, ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक आपको दिया हुआ है। ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाता है आपका? वो जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में कि आपके पास कितना माल पड़ा हुआ था साल के शुरुआत में, आपके पास कितना माल पड़ा हुआ था, ये आपके पास यहाँ पे आ गया। दूसरा है परचेज, यानी कि आपने साल में कितना परचेज किया, ये भी आपका जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में। जो भी आपकी परचेज होती है, सेल होती है, ओपनिंग स्टॉक होता है, क्लोजिंग स्टॉक होता है, सेल रिटर्न होती है, परचेज रिटर्न होती है, या फिर आपकी जो है लेबर से रिलेटेड खर्चे होते हैं, ये सारे आपके ट्रेडिंग अकाउंट में जाते हैं। सेल होती है वो भी आपकी ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगी, सेल्स रिटर्न आपका ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा, कैरेज आपका ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा। कैरेज भी देखिए, कैरेज है यानी ये डायरेक्ट खर्चा है, तो ये क्या है ट्रेडिंग अकाउंट में। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, सीधा सीधा बोल दिया मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यानी मैन्युफैक्चर से रिलेटेड है तो ट्रेडिंग में जाएगा। सैलरीज, अब यहाँ पे बात आती है सैलरीज कहाँ जाएगी। सैलरीज आपकी जाती है पी एंड एल अकाउंट में, क्योंकि ये आपका डायरेक्ट नहीं बल्कि इनडायरेक्ट खर्चा होता है। सेम गोज विद इंश्योरेंस, ये भी आपका जाता है पी एंड एल अकाउंट में, क्योंकि ये क्या होता है, ये आपका जो है इनडायरेक्ट खर्चा होता है। अब उसके बाद आपका आता है पोस्टेज। पोस्टेज क्या है, जैसे आपका कुछ आप भेज रहे हो उस पर पोस्टेज लग रही है, तो वो क्या है पी एंड एल का अकाउंट, ये भी आपका जो है इनडायरेक्ट खर्चा है। एडवर्टीजमेंट आपका इनडायरेक्ट खर्चा है। अब बात करते हैं बिल पेबल। बिल पेबल यानी कि आपके पास कुछ जो है पे ऐसे चीज़ें हैं जो आपने पे करनी है, बिल्स पेबल आपका बन रहा है। जैसे आपके क्रेडिटर होते हैं उसी तरीके से आपके बिल पेबल होते हैं। जब आपके पास कुछ सामान नहीं होता, आप उधार पे चीज़ें लेते हो, तो आप उसको लिखित में एक bill bill of receivable, bill bill of वो दे देते हो, जो कि आप आगे पढ़ोगे, तो उस सिचुएशन में उस बिल पेबल को एज अ क्रेडिटर ही ट्रीट करते हैं, तो ये भी आपका जाएगा balance sheet में liability side. Provision for bad debt, provision for bad debts का यहाँ पे दो जगह ट्रीटमेंट होगा, एक पी एंड एल में और एक balance sheet में।
लैंड एंड बिल्डिंग आपकी जाएगी balance sheet में, plant and machinery balance sheet में, फर्नीचर balance sheet में, सन्ड्री डेटर balance sheet में, क्रेडिटर balance sheet में। अब यहाँ पे बात आती है ड्राइंग्स की, यानी इन्होंने जो पैसा लगाया था उनमें से कुछ कुछ निकाला भी है, तो इसका ट्रीटमेंट आपका होगा जो है इनके कैपिटल अकाउंट में, और ये जो है एडजस्ट होकर के कहाँ जाएगी, balance sheet में। कैश इन हैंड आपका balance sheet में and cash at bank balance sheet में। ये सारे अभी आपके हो गए कि कौन कौन सी चीज़ें कहाँ जाएंगी। जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा आए तो सबसे अच्छी बात है कि आप उसको पहले लिख लो कौन सी चीज़ कहाँ जाएगी, ताकि आपसे कोई पॉइंट मिस ना हो। अब इसके थोड़े से कुछ यहाँ पे पॉइंट्स देख लेते हैं। Hashim and Ibrahim share profit and loss equally, other information is given below. इन्होंने क्या बोला है, ये दोनों जो पार्टनर हैं ये क्या करते हैं, जितना भी प्रॉफिट आता है वो इक्वली शेयर करते हैं, यानी वन इस टू वन के रेशियो में। Stock at the December thirty first two thousand nineteen was raw material four thousand and finish good was twelve thousand. क्या बोला है कि आखिर में, साल के आखिरी में आपका जो है रॉ आपका बैलेंस यहाँ पे जो है स्टॉक का इतना था, और यहाँ पे आपको ओपनिंग दिया, ओपनिंग दिया हुआ था, ये आपको ओपनिंग दिया हुआ था, क्लोजिंग यहाँ दे दिया। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, आउटस्टैंडिंग यानी कि ऐसे खर्चे जो कि साल के अंत में आपके खड़े थे पर अभी तक आपने पे नहीं किए, जो कि है सैलरी इतना और कैरेज इतना। इंश्योरेंस आपने पेड किया है पंद्रह मंथ के लिए अप टू फिफ्टीन। अब देखो एक एक चीज़ ना आप ये भी ध्यान रखिए, जहाँ पे आपकी एडजस्टमेंट्स बोली गई है, जैसे सैलरी में एडजस्टमेंट है तो आप इसको जो है हाईलाइट कर लीजिए, ताकि जैसे ही आप ये खर्चा डालो आपके दिमाग में हिट हो जाए कि ये पूरा नहीं जाएगा, इसमें कुछ गड़बड़ हो रही है। कैरेज का है, कैरेज का भी आप में एडजस्टमेंट है तो इसको हाईलाइट कर लो। नेक्स्ट इज इंश्योरेंस का आपका जो है वो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा इशू आएगा, इशू आएगा यानी कि एडजस्टमेंट है तो इसको भी हाईलाइट कर लो। Write off bad debts of four hundred and provision bad debts five percent debtors, तो यहाँ पे आप जो है प्रोविजन एंड डेटर्स दोनों को हाईलाइट कर लो, जो आपके डाउटफुल डेट्स थे और आपका ये था प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, यहाँ पे हाईलाइट कर लो। Next is goods withdraw by Hashim for personal use, यानी कि हाशिम की कैपिटल में भी यहाँ पे एडजस्टमेंट होगी, तो यहाँ पे भी आप इसको हाईलाइट कर लो। अब क्वेश्चन को शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले आप जो है ट्रेडिंग अकाउंट बना लो। ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड जितना भी खर्चा है आप वो उठा लो। ट्रेडिंग अकाउंट में आपको क्या चाहिए, सबसे पहले जो चीज़ चाहिए होती है वो चाहिए होती है ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक। अब ओपनिंग स्टॉक आपके पास दो हैं, एक है रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल, दूसरा है आपके पास फिनिश गुड। यानी कि जब आपने शुरुआत की अपने साल की, तो आपके पास दो तरीके के सामान थे, एक ऐसा जो आधा बना हुआ था और सॉरी एक ऐसा था जो बिल्कुल नया था जिसमें कुछ काम नहीं हुआ था, और एक ऐसा था जिसमें फिनिश गुड्स हो चुके थे। तो रॉ मटेरियल कितने हैं, two thousand five hundred plus finish goods कितने के हैं, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, अब अगर आप इसका टोटल करोगे तो आपके पास कितना आएगा, सात और आठ नौ, नौ हज़ार रुपये।
ठीक है, आप चाहो तो सीधा सीधा यहीं पे भी अमाउंट लिख सकते हो, मगर मगर इस तरीके से लिखोगे तो थोड़ा ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगेगा, that's it. उसके बाद आपने क्या किया है, परचेज़ किया है। परचेज़ कितने की की है आपने, परचेज़ की है छः हज़ार चौंसठ हज़ार पाँच सौ की। तो यहाँ पे क्या है, परचेज़ हुई है चौंसठ हज़ार पाँच सौ की। अब देखो एक यहाँ पे पॉइंट आया था, पॉइंट आया था कि गुड्स विड्रॉ कर लिए हैं by Hashim for personal use, यानी कि पर्सनल यूज़ के लिए उसने गुड्स जो है वो विड्रॉ कर लिए हैं। अब गुड्स विड्रॉ किए हैं तो ऑब्वियसली जो सामान खरीदा होगा उसी में से विड्रॉ किए होंगे, तो एक एडजस्टमेंट तो इसकी बनेगी यहाँ पे कि कितने अमाउंट का है वो गुड्स, दो हज़-, दो हज़ार रुपये का, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा टू थाउजेंड रुपीज़। आप लिखोगे गुड्स विड्रॉ बाय जो भी नाम था आपका, हरिशिम या हाशिम, हाशिम ने गुड्स विड्रॉ करे। अब इसका आपके पास बैलेंस आ जाएगा सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड। अब नेक्स्ट आपके पास है यहाँ पे सेल्स और सेल्स रिटर्न, तो यहाँ पे आप आ जाइए, लिखिए सेल्स, सेल्स आपकी है वन लाख नाइनटीन थाउजेंड। अब सेल्स रिटर्न इसमें आप माइनस करेंगे, सेल्स रिटर्न, क्योंकि जितनी सेल हुई है उसमें से आपको दो हज़ार रुपये का ऐसा सामान है जो वापस आ गया, तो दो हज़ार का जो सामान वापस आ गया तो एक्चुअल सेल कितने की हुई, एक लाख सत्रह हज़ार की। ठीक है, तो ये यहाँ पे अमाउंट आप लिख के दिखाएंगे। उसके बाद आपके पास कुछ यहाँ पे खर्चे हैं क्या जो डायरेक्ट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैरेज का खर्चा है जो आपका डायरेक्ट खर्चा है, तो यहाँ पे लिखिए कैरेज, कैरेज जो कि कितना है सोलह हज़ार रुपये। बट देखिए यहाँ पे हमने इसको अंडरलाइन किया हुआ है, क्यों किया हुआ है, यहाँ पे हमने कुछ जो है एडजस्टमेंट करनी है। क्या एडजस्टमेंट है, यहाँ पे एडजस्टमेंट है कि कैरेज जो है इक्कीस सौ रुपये ऐसा है जो कि हमने अभी पे नहीं किया, तो सोलह हज़ार रुपये का खर्चा तो है, पर अभी इसमें से इक्कीस सौ रुपये ऐसा है, इक्कीस सौ रुपये ऐसा है जो हमने अभी आप जो है भरा नहीं है। तो देखिए एक और चीज़ जो है यहाँ पे कि कैरेज हमने सोलह हज़ार रुपये दे दिया, पर ये आउटस्टैंडिंग है। ठीक है, आउटस्टैंडिंग है, अगर ये प्रीपेड होता तो हम इसको माइनस करते, माफ़ कीजिएगा, पर ये आउटस्टैंडिंग है तो यानी इसको प्लस करेंगे। आउटस्टैंडिंग है यानी ये अभी हमारा बढ़ा हुआ है, हमने ये पे नहीं किया। तो टोटल खर्चा कितना हुआ, सोलह, सत्रह, अठारह और अठारह हज़ार एंड सौ रुपये। तो ये हो गया कैरेज का खर्चा। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस इसमें कुछ दिया हुआ है एडजस्टमेंट नहीं, तो सीधा सीधा बारह हज़ार रुपये आपका मैन्युफैक्चरिंग का एक्सपेंस आ गया। उसके बाद अब हमारा कोई खर्चा नहीं बचा है, अब हमारे पास सिर्फ क्या बचा है, क्लोजिंग स्टॉक लिखने के लिए। क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे लिखेंगे, क्लोजिंग स्टॉक जो कि कितना है, अगेन आपका एक है रॉ मटेरियल में और एक है आपका फिनिश गुड्स में, फिनिश गुड्स में। तो देखिए कितना है, यहाँ पे आपके पास रॉ मटेरियल है चार हज़ार और फिनिश गुड है बारह हज़ार, तो रॉ मटेरियल चार हज़ार, फिनिश गुड बारह हज़ार, टोटल आपका हो गया सोलह हज़ार रुपये। ठीक है, यहाँ पे आपका हो गया ट्रेडिंग अकाउंट ख़त्म। इसके अलावा आपके पास और कुछ खर्चा नहीं है। ठीक है, अब आपका कुछ भी ट्रेडिंग अकाउंट का नहीं रहता है। अब देखिए, अब इसको आप कर लीजिए total one one seven triple zero plus sixteen thousand, जो कि आपका कितना बना one lakh thirty three thousand, one lakh thirty three thousand. अब यहाँ पे भी लिखिए one lakh thirty three thousand. ठीक है, अब देखिए इसमें कितना आपका जो है एक्सेस है, minus one two triple zero, one eight one double zero, six two five double zero and nine thousand. यहाँ पे जो है आपके पास मैंने देखिए नौ हज़ार बासठ पाँच सौ अट्ठारह और यहाँ पे आपका ये बारह जो है हज़ार, ये आपका आ रहा है one zero one six double zero. देखो इस साइड का आपका पोर्शन आ रहा है one zero one six double zero, यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन में कुछ मिस्टेक करी थी शायद, और यहाँ आपका आ रहा है one double three triple zero, यानी कि ऑब्वियसली ये साइड ज़्यादा है और ये साइड कम है, तो जो बैलेंस कम है, जितना बैलेंस कम है, ठीक है, जितना बैलेंस आपका कम है यानी इकतीस चार सौ, ये इकतीस चार सौ रुपये आपका क्या हो गया, ये इकतीस चार सौ आपका हो गया एक ग्रॉस प्रॉफिट, ये आपका हो गया ग्रॉस प्रॉफिट। ठीक है, अगर ये बैलेंस इधर का ज़्यादा होता और इधर का कम होता तो ये बैलेंस आपका इधर आ जाता और उसको लिखते आप ग्रॉस लॉस। अब आपका ग्रॉस प्रॉफिट इस साइड है, तो अब यहाँ तक हमारा हो गया है ट्रेडिंग अकाउंट ख़त्म। अब इससे नीचे हम शुरू कर देते हैं अपना पी एंड एल अकाउंट। तो ग्रॉस प्रॉफिट जो इस साइड आया है वो उठ करके यहाँ आ जाएगा और बन जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट का ब्रॉक डाउन। ठीक है, ये आपका सी डी और ये बी डी, यहाँ पे आपका हो गया थ्री वन फोर डबल ज़ीरो, इकतीस चार सौ का आपका ग्रॉस प्रॉफिट। अब उठा लीजिए वो सारे खर्चे जो कि आपके Profit and Loss के हैं। अब Profit and Loss के जितने भी खर्चे हैं आप उठाइए और यहाँ पे बिठा दीजिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपके पास कौन सी खर्चे हैं, वो है सैलरी। सैलरी है जो यहाँ आएगी आपके खर्चे में, सैलरीज। सैलरीज कितनी है, आठ हज़ार। पर एक और चीज़ यहाँ पे हमारी एडजस्टमेंट है, क्या एडजस्टमेंट है कि हमारी सैलरी डेढ़ हज़ार ऐसी है जो अभी तक आउटस्टैंडिंग है, तो डेढ़ हज़ार सैलरी आउटस्टैंडिंग, तो आउटस्टैंडिंग सैलरी, तो ये प्लस करेंगे तो नौ हज़ार पाँच सौ, नौ हज़ार पाँच सौ। नेक्स्ट is आपके यहाँ पे इंश्योरेंस है। इंश्योरेंस में भी आपके पास एक ऐसा अ, एडजस्टमेंट है जो हमें देखना है। इंश्योरेंस कितना है आपका यहाँ पे one five double zero, one five double zero. अब देखो क्या बात बोली गई है, insurance paid for fifteen month up to twenty March. क्या बोला गया है कि जो इंश्योरेंस पे किया है वो पंद्रह महीने का है, बट हम जो पी एंड एल में लेंगे वो सिर्फ उतना इंश्योरेंस लेंगे जितना हमें एक्चुअली में इस साल के लिए पे किया है। तो पंद्रह हज़ार रुपये जो है इंश्योरेंस का पे किया है हमने, सॉरी पंद्रह सौ, जो कि कितना है पंद्रह महीने के लिए है, और वो कब तक के लिए है, मार्च बीस तक के लिए। हमारा ये साल कब ख़त्म हो रहा है, दिसंबर तक। तो दिसंबर से जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी तीन महीने का एक्स्ट्रा हमने पे किया हुआ है। सबसे पहले ये निकालेंगे कि एक महीने का यहाँ पे कितना बनता है, एक महीने का आपका यहाँ पे बनता है सौ रुपये। तो जो तीन महीने का आपका बना, जो कि आपने एक्स्ट्रा पे किया है, एडवांस पे किया है तीन सौ रुपये, वो आप यहाँ पे माइनस कर देंगे, यहाँ पे माइनस कर देंगे और लिखेंगे प्रीपेड इंश्योरेंस तीन सौ रुपये, और इसको माइनस करके यहाँ दिखाएंगे बारह सौ रुपये। ठीक है, अब आपके पास आता है पोस्टेज, जो कि सौ रुपये का है, सीधा सीधा चला जाएगा postage hundred rupees. Next is your advertisement one thousand, सीधा सीधा कोई एडजस्टमेंट नहीं है, वन थाउजेंड। उसके बाद पी एंड एल में आपका और क्या जाएगा, यहाँ पे आपका प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स जाएगा, और उसके बाद आपके पास जो है कुछ भी यहाँ पे ऐसा नहीं है अब जो पी एंड एल का हो। अब ये क्वेश्चन यहाँ पे समझने वाला है। सबसे पहली जो चीज़ यहाँ पे है कि बैड डेप्ट का अमाउंट कितना है। यहाँ पे आप देखोगे कि write off bad डेप्ट ऑफ फोर हंड्रेड, यानी चार सौ रुपये के जो आपके बैड डेप्ट है वो राइट ऑफ हो गए, ख़त्म हो गए, बिल्कुल बैड डेप्ट हो गए। तो यहाँ पे सबसे पहले इसकी एंट्री की जाएगी बैड डेप्ट ऑफ फोर हंड्रेड रुपीज़ आपके राइट ऑफ के। अब देखो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आपका प्रोविजन है फॉर बैड डेप्ट वो पाँच परसेंट डेटर के अकॉर्डिंग बनेगा। डेटर आपके पास है पच्चीस चार सौ, ठीक है, पच्चीस चार सौ के आपके पास डेटर है, जिसमें से चार सौ जो है बैड डेप्ट हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे टोटल कितना बचा, पच्चीस हज़ार। अब पच्चीस हज़ार का पाँच परसेंट कितना बनता है, पच्चीस हज़ार का पाँच परसेंट आपका बनता है बारह पाँच सौ, बारह सॉरी बारह पचास, बारह पचास। अब बारह पचास का बैड डेप्ट बनता है, लेकिन आपका जो पहले प्रोविजन बना हुआ है वो कितने का बना हुआ है, पंद्रह सौ। यानी आपने पहले जो संग्रहण करके रखा हुआ था कि पंद्रह सौ के मेरे बैड डेप्ट हो जाएंगे, वो अब कम हो गया और कितना हो गया, बारह पचास। तो यानी ये आपके लिए एक तरीके से प्रॉफिट है, एक तरीके से आपके लिए क्या है, ये इनडायरेक्ट जो है आपका बेनिफिट है। तो आप इसको क्या करोगे, इनकम साइड लगाओगे कि प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट, ठीक है, ओल्ड आपका है यहाँ पे पंद्रह सौ और न्यू है आपका बारह पचास। तो आपको कितने का बेनिफिट यहाँ पे हुआ है, वो हुआ है दो सौ पचास का। तो अब इसके अलावा और कोई खर्चे तो ना ही मुझे दिख रहे हैं और आपको भी नहीं दिख रहे होंगे। तो अब क्या करते हैं, इसका टोटल कर लेते हैं। टोटल करेंगे और देखेंगे कौन सी साइड ज़्यादा है। तो देखिए Three one four double zero plus two five zero, ये आपका आ रहा है three one six five zero. Nine five double zero plus one two double zero plus one double zero plus one triple zero plus four hundred, और ये आ रहा है बारह दो सौ, यानी कि ऑब्वियसली ये साइड ज़्यादा है तो जो आपकी साइड ज़्यादा है उसमें से ये बारह जो है दूसरी साइड हटा दीजिए, घटा दीजिए, तो आपके पास क्या आ जाएगा आपका नेट प्रॉफिट, जो कि है यहाँ पे उन्नीस चार सौ पचास। उन्नीस चार सौ पचास का यहाँ पे देखिए प्रॉफिट है उन्नीस चार सौ पचास का, और इसका भी टोटल हो जाएगा इकतीस छः सौ पचास। अब ये उन्नीस चार सौ पचास का जो प्रॉफिट है ये कहाँ जाएगा? ये जाएगा दोनों जो आपके पार्टनर हैं उनके अकाउंट में। तो ये नौ सौ नौ उन्नीस चार सौ पचास का जब आप करोगे, डिवाइड करोगे वन इस टू वन की रेशियो में, तो आपके पास आ जाएगा नौ हज़ार सात सौ पच्चीस एक पार्टनर का, क्योंकि उसमें बोला गया है क्वेश्चन में कि ये इक्वल प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है आप लिखोगे नेट प्रॉफिट ट्रांसफ़र टू, यहाँ पे आपका आ जाएगा हाशिम्स कैपिटल और यहाँ पे आ जाएगा इब्राहिम्स कैपिटल। कितना कितना जाएगा आपका अमाउंट? नौ हज़ार सात सौ पच्चीस, तो नौ हज़ार सात सौ पच्चीस और यहाँ पे भी नौ हज़ार सात सौ पच्चीस। तो ये आपका बन गया trading account and P and L account सबसे आराम से। अब आ जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे, जो कि है आपकी balance sheet. अब balance sheet पे आ गए। अब balance sheet में हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, कैपिटल अकाउंट की एडजस्टमेंट कर लेते हैं। सबसे पहला जो है यहाँ पे हाशिम्स कैपिटल है। हाशिम का कैपिटल जो था वो कितना था, ओपनिंग अस्सी हज़ार रुपये यहाँ पे आपके पास था, यहाँ पे जो था बैलेंस दिया हुआ अस्सी हज़ार। अब उसके अलावा उसमें आपने कौन कौन सी एडजस्टमेंट की कि उसने जो है ड्राइंग लेकर के चला गया। वो ड्राइंग कितने की लेकर के गया था, वो ड्राइंग लेकर के गया था अठारह सौ की। तो यहाँ पे जो है ड्राइंग लेकर के गया वो अठारह सौ की, तो यहाँ पे ड्राइंग ये हो जाएगा आपका माइनस। अब ये माइनस हुआ है, साथ ही साथ वो है दो हज़ार रुपये के गुड्स भी विड्रॉ करके गया था, ठीक है, दो हज़ार रुपये के वो गुड्स भी विड्रॉ करके गया था। तो दो हज़ार रुपये के जो उसने गुड्स विड्रॉ किए हैं वो भी क्या होंगे उसके एज अ ड्राइंग ट्रीट किए जाएंगे, और यहाँ पे आ जाएगा गुड्स विड्रॉ। उसके बाद उसको जो है प्रॉफिट का शेयर मिला है, तो प्रॉफिट का जो शेयर मिला है वो भी उसको हमें देना पड़ेगा। कितना शेयर मिला है, नौ हज़ार सात सौ पच्चीस, तो नौ हज़ार सात सौ पच्चीस यहाँ पे प्लस हो जाएगा। अब आप इसकी जो है कैलकुलेशन करेंगे तो आपके पास आ जाएगा eighty five thousand nine hundred and twenty five, eighty five thousand nine hundred and twenty five. Same हम दूसरे पर्सन की जो कि है इब्राहिम, इब्राहिम्स कैपिटल, इसकी एडजस्टमेंट करेंगे। इसका ओपनिंग हमारे पास था एक लाख रुपए, तो एक लाख माइनस यहाँ पे आपका हो जाएगा ड्राइंग जो ये लेकर के गया कितने की, चौदह सौ रुपये की, चौदह सौ रुपये की। और इसका भी जो प्रॉफिट का शेयर है, क्योंकि इसके अलावा ये और कुछ नहीं लेके गया, तो इसका भी प्रॉफिट का शेयर है nine thousand seven hundred and twenty five, nine thousand seven hundred and twenty five. अब इसका टोटल आपका आ जाएगा एक सौ आठ तीन दो पाँच, one lakh eight thousand three hundred and twenty five का यहाँ बैलेंस आ जाएगा। अब ये तो बात हुई आपकी जो है कैपिटल अकाउंट की। अब उसके बाद यहाँ पे कौन सी चीज़ है, उसके बाद आपके पास आती हैं करंट लायबिलिटीज़। अब लायबिलिटीज़ जो हैं यहाँ पे आपके पास, जैसे क्रेडिटर हो गया तो ये क्या है इकतालीस हज़ार, यहाँ पे आपका आ गया करंट लायबिलिटीज़, ठीक है। क्या है सबसे पहला क्रेडिटर जो कि कितना है इकतालीस हज़ार का, ठीक है। आप चाहे तो अपने क्वेश्चन में पेंसिल से चीज़ें काट सकते हैं कि अब इसका ट्रीटमेंट हो चुका, कुछ नहीं करना, तो आप उसको काट सकते हैं अपनी सहूलियत के लिए। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास जो है एक बिल्स पेबल भी दिया हुआ था क्वेश्चन में, जो कि था बारह हज़ार रुपये का। तो बिल्स पेबल जो है कितने का है, बारह हज़ार रुपये का। अब उसके अलावा हमें एडजस्टमेंट में कुछ ऐसी बातें बताई गई थी कि आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं जो कि हमने नहीं पे पे किए, तो यहाँ पे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में कुछ एक्सपेंसेस आ जाएंगे, जैसे सैलरी जो है पंद्रह सौ, ठीक है, उसके अलावा कैरेज इक्कीस सौ, तो कितना हो गया तीन हज़ार छः सौ। तो ये आपके आ गए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। अब इनके अलावा और कोई चीज़ अभी हमें नहीं दिख रही है ऐसी जो यहाँ आएगी। तो आ जाते हैं फटाफट डेटर साइड जो है आपके एसेट साइड पे। एसेट साइड पे सबसे पहले सबसे ऊपर लिखा जाता है फिक्स्ड एसेट के बारे में। अच्छा, एक और चीज़, क्वेश्चन में हमें कहीं भी डेप्रिसिएशन के बारे में बात नहीं की गई, ना ही उसका परसेंटेज बताया गया कि इतने परसेंट से हमारी फिक्स्ड एसेट जो है डेप्रिशिएट हो रही हैं। तो इसलिए क्वेश्चन में हम ये मान के चल रहे हैं कि डेप्रिसिएशन हम नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। तो वैसे भी लैंड एंड बिल्डिंग पे आपका डेप्रिसिएशन नहीं लगता, क्योंकि जो ये है ये वैल्यू बढ़ाती है, घटाती नहीं है। पर plant and machinery and furniture पे आपका डेप्रिसिएशन लग सकता है। अगर क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ तो हम नहीं लगा रहे, बट अगर यहाँ दिया होता तो हम यहाँ पे जो है उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करके इसकी वैल्यू लिखते, और जो डेप्रिसिएशन का अमाउंट होता उसको हम पी एंड एल में हमारे जो है यहीं पे लेकर के आते हमारे डेबिट साइड में। तो ये आपको बात बता दूं। फिक्स्ड एसेट यहाँ पे आपका है लैंड एंड बिल्डिंग है आपके पास, जो कि कितने की है नब्बे हज़ार नब्बे हज़ार रुपये की, नब्बे हज़ार की। प्लांट एंड मशीनरी आपका है सत्तर हज़ार का, सत्तर हज़ार का। फर्नीचर आपका जो है वो है एक हज़ार का, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपका कोई भी और अदर फिक्स्ड एसेट नहीं है। इसके बाद आ जाते हैं करंट एसेट पे। करंट एसेट यानी कि जो जल्दी आगे पीछे होती रहती है। तो करंट एसेट में आपके पास क्या क्या है, कैश एट बैंक है, कैश एट बैंक है फोर्टी नाइन थाउजेंड के, कैश इन हैंड है, कैश इन हैंड है आठ सौ रुपये का, ठीक है। और यहाँ पे आपको आप इस तरीके से देख सकते हैं, अभी आपके पास डेटर रह गया यहाँ पे, और डेटर के अलावा यहाँ पे अभी हमारे पास और कुछ नहीं है। अब आ जाते हैं डेटर की एडजस्टमेंट पे। यहाँ पे आपके पास सन्ड्री डेटर थे पच्चीस चार सौ के, जिसमें से चार सौ के आपके क्या हो गए, राइट ऑफ हो गए, जिसको आपने कहा कि भाई ये हमारे जो है बैड डेप्ट्स हो गए हैं। उसके अलावा आपने यहाँ पे जो है प्रोविज़न बना दिया। कितने का प्रोविज़न बनाया, बारह बारह सौ कुछ का था, बारह सौ पचास का, तो ये आ गया बारह सौ पचास का आपका जो है प्रोविज़न। तो अब आपके पास डेटर कितने के बच गए, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा तेईस हज़ार सात सौ पचास के डेटर। तो अब आपके डेटर बचे तेईस हज़ार सात सौ पचास के। अब लिखते हैं क्लोजिंग स्टॉक, जो है एक और चीज़ यहाँ पे आ गई, प्रीपेड एक्सपेंस। प्रीपेड एक्सपेंस जो कि आपका एक था प्रीपेड इंश्योरेंस, आपने इंश्योरेंस पे किया था ना यहाँ पे, जिसको आपने माइनस किया था, क्यों? क्योंकि ये तीन सौ रुपये का आपने एडवांस में पे किया हुआ है। तो ये प्रीपेड इंश्योरेंस का अमाउंट यहाँ आएगा एसेट साइड में आपकी, जो कि है कि आपने एडवांस में पे किया है, तो this is a asset for you, आपके लिए एक एसेट है। अब लास्ट में आपका आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक। आप लिख सकते हैं क्लोजिंग स्टॉक, दोनों आप लिखोगे क्लोजिंग स्टॉक कि आपका जो है रो में कितना है चार हज़ार और फाइनल गुड्स कितने हैं आपके बारह हज़ार, तो ये भी आपका टोटल हो गया सोलह हज़ार। अब आप जो है इसको टोटल कीजिए, देखिए अगर मैच कर रहा है तो ऑब्वियसली आप कुछ नहीं भूल रहे हैं, बट अगर कुछ मैच नहीं कर रहा होगा तो वहाँ पे आपने कुछ भूल रहे होगे या कुछ आपका मिसिंग होगा। तो मैं एक बार इसको जो है यहीं पे कैलकुलेशन करके आपके सामने देखती हूँ। Eight five nine two five plus one zero eight three two five plus four one अच्छा ये मैं पॉइंट दबा देती हूँ, ये मेरी सबसे बड़ी गलती है। Eight five nine two five plus one zero eight three two five plus इकतालीस हज़ार प्लस बारह हज़ार प्लस छत्तीस सौ, तो ये आ गया आपके पास two five zero eight five zero. हम लिख लेते हैं यही मान के कि सही आएगा two five zero eight five zero. अब इस साइड का कैलकुलेशन करते हैं, मैच हो गया तो ऑब्वियसली बल्ले बल्ले है हमारी, ठीक है। नौ हज़ार प्लस में सॉरी नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार प्लस में सत्तर हज़ार प्लस में one triple zero plus four nine triple zero plus eight hundred plus two three seven five zero plus three hundred plus sixteen thousand. ये आ गया two five zero eight five zero, यानी कि मैच हो रहा है two five zero eight five zero, यानी कि दोनों साइड हमारे इक्वल है, हमारा जो है लायबिलिटी और एसेट साइड, यानी हमने जो क्वेश्चन किया वो सारा सही किया है, सारी एडजस्टमेंट ठीक की है, हम कुछ चीज़ में मिस्टेक नहीं की। तो यहाँ पे आपका ये आपका क्वेश्चन मैच करना, balance sheet मैच करना ही सबसे बड़ी जो है इशू हो जाती है।
तो ये आज हमने जो है क्वेश्चन पूरा किया, समझा और इसको देखा। तो आई होप गाइस आपको समझ में आया हो। कोई अगर क्लैरिटी नहीं हुई है या कुछ इशू हो रहा है या फिर आपको पहले कोई इशू था बट अब क्लियर हो गया है तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health. Tata, bye bye. Do subscribe the channel and share it with your friends and don't forget to hit the bell icon.